हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल इस्टडी आर्थव और आपकी श्टडी भी बहुत अच्छी चल रही होगी आज मैं कम्पनी पटना शैली के बारे में डिस्क्राइब करने वाली हो कम्पनी शैली का टाइम डियूरेशन ने 18 तू 19 सेंचुरी ठीक है उन अठारवे से उनेश्वी शती तक चला है और बिसेकली इसकी खोज हुई थी पीसी मानक के थ्रूँ पीसी मानक ने खोज किया है कम्पनी शैली का कब किये यह भी इंपॉर्टेंट है तो 1943 उनेश्वी प इसलिए कम्पनी शैली को पटना शैली के भी नाम से जाना जाता है इसका प्राचीन नाम था आजमाबाद किसका प्राचीन नाम था आजमाबाद प्राचीन नाम था कम्पनी शैली कम्पनी शैली में बिसिकली जो पेंटिंग्स बनाया थे वो डेली लाइफ से रिलेटेड जैसे for example के तोर पर हम देख लेते हैं व्यक्ति चित्र, पशु पक्षी, मचली बेशने वाली, टोकरी बुनने वाली, साधु वा किसान, पतंग विक्रिता, चक्की वाली, लोहार, सुनार, दरजी, सेविका, मिट्टी के खिलोने बनाने एवं बेशते हुए इस तरह की पेंटिंग्स यहां पर बनाई गई है, जो पीसी मानक थे, 1943 में इन्होंने खोज किया था, तो ये शीवलाल नामक चितेरे के चित्र को सरप्रतम खोजे थे, कहां से पटना शहर से, पटना शहर से इन्होंने शीवलाल की पेंटिंग्स को खोजा, सेवक राम कौन से कलाकार प्रतम और लाश्ट आर्टिस्ट कौन है, अंतिम कलाकार इश्वरी प्रशाद, लाश्ट आर्टिस्ट है, इस्वरी प्रशाद, देखें इन दोनों का जिक्र है, ठीक, अब अधर आर्टिस्ट है, शीवलाल, हुलासलाल, जुमकलाल, उल्लूलाल, मुकुंदलाल, गोपाल लाल लाल चन्र गुपाल चन्र कहर सिंग और सेवक राम इस्वरी प्रशाद के बारे हमने डिस्कस किया है उसके बार राम प्रशाद तोबी लाल फकीर चन्र शिव दयाल और यहां की महिला कलाकार कौन है तो महिला कलाकार है दच्छो व सोना दच्छो असोना यहां की महिला कलाकार है फर्स्ट आर्टिस्ट है जो सेवक राम सेवक राम कहां से कहां आये थे तो ये मुर्शिदाबाद मुर्शिदाबाद से पटना आये थे ठीक है मुर्शदाबाद से पटना आये है सेवक राम पहले कलाकार है देखें कमपनी शेली में भिकारियों की चित्र कौन करता था तो भिकारियों की चित्र करते थे कहर सिंग कहर सिंग भिकारियों की चित्र करते थे लाल चन्र और गुपाल चन्र को क्यों जाना जाता थे तो इनको जाना जाता था व्यक्ति चित्र के लिए वेक्ति चित्र सबसे अच्छा बनाते थे company शाली में हाथी रात के लिए famous रहे है शीवलाल उसपे paintings करते थे चित्रकारी और शीवलाल के पिता थे फकीर चन्र फकीर चन्र भी कलाकार रहे हैं इनके पिता थे और इनके पुत्र रहे है इश्वरी प्रशाद इसवड़ी प्रशाद सिवलाल के पुत्रत थい और यहां के अंतिम कलाकार्ट थे auto अंगे और नेक्ट उपोर्टेंट टास्क जी है कि do में कमपणीmed ए देटोग्राफी की स्थापना किसने की ती लितोग्राफ फ्रयस किसने लितोग्राफी की प्रेस्ट की स्थापना की लितोग्राफी प्रेस्ट लगाया थे लितोग्राफी की खोज कब हुई है और इसके फर्स्ट फाउंडर कौन रहे हैं सर्वर्पतम किसने खोज आता है इसका अब को यह आपका मिंटो की लाड मिंटो के अनेक चित्र बनाये थे सेवक राम सेवक राम ने बहुत सारी पेंटिंग्स लाड मिंटो की बनाई हैं बनारस में कंपनी शैली का संदक्छड किस ने किया तो बनारस में इस्वरी नारायर ने बनारस में इस्वरी नारायर ने कंपनी शैली का संदक प्रशाद थे, इस्वरी प्रशाद, दोनों में डिफ्रेंस समझेए, थोड़ा से मानर चेंजेज है, बनायस में सनरक्षर प्रदान किये थे नारायर, लेकिन अंदीम कलाकार रहे हैं, इस्वरी प्रशाद, उन्वीसिव शदाब्दी में, मतलब 19 सेंचुरी में, पटना शैली का उत्थान का समय रहा है, कब रहा है, 19 सेंचुरी, 19 वी शती तक, कमपनी शैली में चेहरे कैसे बनाये गए हैं, तो चेहरे यहाँ पर देड़ चस्म बनाये गए हैं, देड़ चस्म, देड़ चस्म चेहर पर कहां बनाए गए कंपनी शैली में और मुगलकाल में भी अकबर के टाइम में भी बने हैं कंपनी शैली में कागज चित्र जो बनाए गए हैं वो कागज पर बने हैं कागज और हाथी रात हाथिदाद और किसपर बनाए गए हाथिदाद पतरियों पर फेज़ी बहुत फेमस रहा है इसपर पेंटिंग बनाए गई है और मोशली देखिए वाटर कलर जल रंग का यूस किया गया है टैमपरा और जल रंग दो नों में काम किया गया भी 2022 के एक्जेम में भी कुश्चन यहां से तो ही तो steps का यूज कंपनी चाली में जो काघज used होने लगा तो विदेशी से कास्ते होगा विदेशी काघज उसका सबसे पहले यूज किया जाने लगा है से विदेशी काघज का कंपनी शैली की कि HA turkey कम्पनी शैली जैसे हैं अहम कलाकार उभ्रें कमपनी शैलियस है कंपनी शैलिय से इंफ्लोएंस किसका रहा है作 की sister किसका रहा है तो भारतिय भारतिय लुकर यूरोपीय अब सोच रहा होंगे भारतिय प्लस यूरोपीय कैसे रहा क्योंकि कंपनी शैली के जो आर्टिस राजारवी वर्मा उभरे हैं इनके सब्जेक्ट मेटर इंटियर माइथोलोजिकल होते थे और जो टैक्निक्स होती थी वो यूरोपीयन होती थी भारतिय मुगल कह आपनी शैली के आर्टिस्ट ने अभरग अभरक पर अभरक पर इंटींग बनाए का इसे सुच में लगू चितर कहते कमपनी शैली में छह चोटे चितर के कमपनी शैली में विसेकली पेंटिंग्स कैसी बनाई गए इसका साइज डूरेशन क्या था तो छोटे चित्र सेट तयार किये गये थे ठीक है छोटे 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 सेट तयार किये सेट तयार किये जाते थे जिन्हें फिरका कहा जाता था फिरका फिरका ये फिटका इस साइज को कहा जाता था इस सेट को पेंटिंग तयार किये जाती थी इस सैली में अखबारों पर भी पेंटिंग्स बनाई गई है निउस पेपर पर भी अखबारों पर भी पेंटिंग्स बनाई गई 16 इंच तो साइज बिल्कुल अच्छे से नोट डाउन कर लिए जहन में कि इंपॉर्टेंट है कि मिनियाचर साइज एट इंटू इंच में होते थे और यू साइज बनते थे वह 21 इंटू 16 इंच में होते हैं कंपनी शेली का डिस्क्रिप्शन कंप्लीट हो गया एकस्प्लेट हमने इसलिए कि यह लाज्ट एक्जाम में कंपनी शेली से रिलेटेट बीक्वेश्ट आया हुए थे मोश्ट इंपॉर्टन शेली थी तो हमनी चाहते कि कोई भी कुशन से आपका इसकीप हो इसलिए हमने अ पटना कलम शेली के नाम से भी कमपनी शेली के स्क्रिन पर आपका फर्स्ट कोश्चन है पटना कला शेली का विकास कि दो कला शेलियों के सम्मिस्टर से हुआ है option no first है यूरोपी एवं भारतिय शेली 2nd ए यूरोपी एवं बंगाली शेली थर्ड है इसाई एवं हिंदू श आपका राइट एंसर हो जाएगा यूरोपी एवं भाड़ती है शैली पटना किस केंद्रे के रूप में प्रशिद रहा पटना कमपनी शैली के रूप में प्रशिद रहा है पटना शैली चुत्रों का दूसरा नाम क्या है पटना शाली के चित्रों का दूसरा नाम है कमपनी शाली कमपनी शाली के भारतिय केंडरों में प्रशिद है भारतिय केंडरों में कौन सा प्रशिद है पटना शाली Question number 5 है आपके स्क्रीन पर उत्तर भारत में कमपनी शैली का प्रमुक केन रहा है पटना Company स्कूल के स्थापना कहां होई Company स्कूल के स्थापना कहां होई थी पटना में Question number 7 है आपके स्क्रीन पर UKGIC 2018 का question है Company अत्वा पटना शैली सबसे पहले किस नगर में पल्लवीत होई सबसे पहले पटना में पल्लवीत होई थी पटना शैली के चित्रोकारों को सरुपतम किसका संरच्षर प्राप्त हुआ था अंग्रेज अधिकारियों का अंग्रेजी शाषन के कारण जिस नवीन चित्रो शैली का जन्म हुआ वह कौन सी शैली थी Company शैली Company शैली के चित्रों में किस प्रकार के विशे विशेश तोर पर चित्रित हुए है सबसे जादा जो पेंटिंग बनाई गई है वो नॉर्मल जैनल लाइफ पर डिपिक किया गया है जन्मानस और जैनल लाइफ बिसिकली होता क्या है तो हमने शुरू में ही डिस्क्राइब किया था आप लोग को कि बिसिकली जो डेली वेर लाइफ जो हमारे जो रोज मरा की चीज़े होती है उस तरह की पेंटिंग से यहां पर बनाई गई है कमपनी शैली का प्रारंबी केनर था पटना कमपनी शैली के चितरड की टैक्निक क्या थी कमपनी शैली के चितरड की टैक्निक 2021 PGT में इस बाइ क्वेशन आया होता टैक्निक थी जल रंग वोटर कलर कमपनी शैली के प्रशिद्य चितरकार कौन थे कमपनी शैली के प्रशिद्य चितरकार रहे हैं आर्टिस्ट इश्वरी प्रशाद इश्वरी प्रशाद अन्तिम कलाकार थे पटना शैली का प्रमुक चितरकार था पटना शैली के प्रमुक चितरकार रहे हैं आर्टिस्ट शेवक राम, देखे मनसूर तो जहांगीर टाइम के हैं, बिशनदाश छवी चित्र के लिए निपूर्ण है जहांगीर टाइम में और मिस्कीन भी जहांगीर टाइम के कलाकार है हुलास लाल की शैली का प्रश्चिद चित्रकार था हुलास लाल फेमस आर्टिस्ट रहे हैं, कमपनी शैली के और हुलास लाल फेमस की उते हैं, तो इन्होंने कमपनी शैली में लितोग्राफी की स्थापना हुलास लाल नहीं की थी लितोग्राफी प्रेस लगाया थे उनिस्वी शताबदी के पटना शैली के चार प्रमुख कलाकार कौन थे 2021 एक्जाम में आया था PGT के एक्जाम में सो राइट एंसर हो जाएगा सेवक राम, शीवलाल, हुलासलाल, जैरामदास ठीक है इन में से कौन कमपनी शैली का चितरकार नहीं है कमपनी शैली के चितरकार बिसंदास नहीं है बिसंदास पोर्ट्रेट के लिए फेमस रहे है जहांगी टाइम के कलाकार लगो चितर शैली के सुप्रशिद कलाकार सेवक राम से संबंदित है सेवक राम पटना शैली से संबंदित लाल चंदर कि शैली के चित्रकार थे लाल चंदर कंपनी शैली के चित्रकार थे लाल चंदर कंपनी शैली का चित्रकार कौन था कंपनी शैली के फेमस आर्टिस्ट रहे हैं तीली केटल और तीली केटल ने सरपतम इजल का इन्वेंशन किया इजल बिसिकली होता क्या है देख पर कैन्वस को रख देना तो इजल का प्रता मतलब फर्स टाइम इंवेंशन किया थे टीली कैटल इंडिया में ब्रिटीश कलाकारो जो ब्रिटीश चित्रकार थे उनका आगमन श्रिंख्ला टीली कैटल 1735 से 1786 इसवी से प्रारभ होता है जो 1769 में इंग्लेंड से मद्रास आ प्राप्त करने वाला पहला तीली कैटल थे वह कंपनी शैहली के शत्रकार भी रहे हैं तीली कैटल के बनाएंं दो चितमा एक इनकी प्येंटिंग है आकृति और अपनी है दूसरी है नर्तक नर्तक और आक्रती राष्टी आधुनिक कला संग्रहाले नई दिल्ली में सुरक्षित है ये दोनों पेंटिंग है टेली कैटल की देखे कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिफ्स है मतलब अन्न महत्पूर तत है कर्नल जैम्स इसकीनर ने कंपनी शैली में बने चित्रों का संदक्षर दिया उन्होंने बड़ी मात्रा में इस शैली के चित्रों का संग्रह किये थे ठीक है उसके बाद नेक्ष्ट है इलियाह इंपी तथा पत्नी मैरी इंपी ने लगभग 300 और वोलिंगटन ने 25 मतलब 2500 चित्रों का संग्रह एक्जबिशन किये थे फिर थर्ड है लक्नोव में बसे मेजर जनरल क्लाउंड मॉटीन ने 1735 से 1800 इस्वी में भूध दिर्ष्ट है मनें लैंड्सकेप इन्होंने बनाया लैंड्सकेप में बने काली गरूर के चित्र सहीत 658 पक्षी चित्रों का संग्रह रेडी किये थे ठीक है चलिए अब नेक्ट कुशन देख लेते हैं पटना स्कूल का चित्र है पटना स्कूल क बहुत हुज माइनर चोटे-चोटे साइजेज होते हैं लॉड मिंटो ने अनेक चित्र खरी दें लॉड मिंटो ने अनेक चित्र जो खरी रेते वो किसने बनाये थे सेवक राम ने सेवक राम ने लॉड मिंटो की बहुत सारी लाइफ साइज स्केचिंग्स रेडी किये थे मुगल चित्रकला की पतन के पश्चाज जो शैली विभिन केंद्रों में इस्थापित हुई वह कहलाई क्या कहलाती थी उस शैली को कहते थे कंपनी शैली मिसेज आर्चर की अनुसार मिसेज आर्चर की अकॉर्डिंग कम्पनी शैली का विकास या दबी पटना में हुआ था किन्तो ये शैली एक आंदोलन के रूप में बंगाल से पंजाब तथा उत्तर भारत से दच्छिर भारत में से महाराज तथा पंजाब में सिंद्र तथा नेपाल तक विश्द्रित रही है मुगल शैली के पतन के बाद कि शैली का जन्म होता है जब मुगल शैली का पतन हो जाता है तो एक नई शैली इंवेंशन होती है क्योंकि लाज्ट क्लास में हमने मुगल राजस्थानी और पहाड़ी कम्प्लीट किया फिर उसके बाद पतन हुआ तो कम्पनी शैली का इन्वेंशन हो गया ठीक कम्पनी शैली की मुख के अधियता थी मिसेज आर्चर सो फाइनली आज कम्पनी शैली कम्प्लीट हो चुके हैं अब नेक्स क्लास में आपके समकालीन और आधुनिक कलाकार बेंगॉल के चितरकार के क्वेशन कंप्लीट कराने वाली हूं और फ्रेंड्स अगर आप हमारे चै नुटिश्टिकेटिश्ट